दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आयुर्वेद की काफी जबरदस्त टॉनिक drakshasava के बारे में। अगर आपके शरीर में किसी भी प्रकार की कमजोरी है या पाचन संबंधित कोई रोग या विकार है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम की होने वाली है। वीडियो को पूरा देखिए, तभी आप इस drakshasava के बारे में पूरी जानकारी ले पाएंगे। इसके आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे, कैसे आपको इसे यूज करना है, इसका प्राइस क्या है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या है और इसकी सावधानियां क्या हैं, सारा कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये drakshasava बहुत सारी कंपनियां बनाती है। मेरे पास बैद्यनाथ कंपनी का है, आप चाहें तो किसी और कंपनी का भी ले सकते हैं। अगर बात करें इसकी प्राइस की तो इसका प्राइस एक सौ नब्बे रुपये है, जो आपको चार सौ पचास एम एल के प्लास्टिक की बोतल में मिलती है और इसे आप किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर, मेडिकल स्टोर से बड़ी आसानी से खरीद सकते हैं। अगर वहां आपको ये अवेलेबल नहीं होता है तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर ऑनलाइन खरीदने की लिंक दी हुई है अमेजोन की, जिसे आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। अगर आपको weakness ही रहती है, शरीर में एक एनर्जी की कमी रहती है, शरीर काफ़ी थकावट भरा रहता है, यानी काम नहीं भी होता फिर भी थकान थकान सा लगा रहता है, शरीर में एक आलस्यपन रहता है, काम करने में मन ही नहीं लगता, बेचैनी सी रहती है, तो इन सब समस्याओं में drakshasava का आपको काफी जबरदस्त फायदा देखने को मिलता है। इसके इस्तेमाल से कमजोरी दूर होकर शरीर में ताकत मिलती है, जिससे आपका शरीर स्वस्थ रहता है। दोस्तों, इसके और भी फायदे बताने से पहले जल्दी से पहले हम ये जान लेते हैं कि आखिर इस drakshasava में ऐसी क्या जड़ी बूटियां डाली गई हैं जो ये प्रोडक्ट इतना ज्यादा खास है। इसका मुख्य घटक है द्राक्ष यानी अंगूर, इसलिए इसे drakshasava भी कहते हैं। इसके अलावा इसमें और भी कई जड़ी बूटियां डाली गई हैं, जैसे लौंग, इलायची, जायफल, काली मिर्च, चित्रक, मिश्री, धाई के फूल, दालचीनी, नाग केसर, तेज पत्ता आदि। इन सारी जड़ी बूटियों को मिलाकर इस दवा को तैयार किया जाता है, जो आपके शरीर के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल होते हैं। इसके और भी फायदों के बारे में बात करूं तो अगर आपको पेट संबंधी समस्याएं जैसे पेट में gas काफी बनती हो, कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन की समस्या, आपका पेट साफ नहीं रहता या फिर बदहजमी की समस्या हो, एसिडिटी की समस्या हो, तो आप इस drakshasava को एक बार लेके देखिए, आपको इसके काफी बढ़िया फायदे देखने को मिलेंगे।
और इसके अलावा यह आपके लीवर के फंक्शन को भी ठीक करती है, लीवर को मजबूत करने का काम करती है, यानी आप इसे एक लीवर टॉनिक के रूप में भी ले सकते हैं। जिन लोगों को भूख नहीं लगती, कुछ भी खाना खाने का मन नहीं करता, तो वे अगर drakshasava का सेवन करते हैं उनको भूख भी अच्छी लगेगी और वे काफ़ी स्वस्थ दिखेंगे। इसके अलावा ये आपके शरीर में खून की कमी को भी दूर करने का काम करती है, यानी खून की कमी से जिनको anemia हो गया है तो वे भी अगर इसका इस्तेमाल करते हैं तो उनको इससे काफ़ी बढ़िया फायदा देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ अगर आपको खांसी की समस्या है, कफ है, छाती में हमेशा कफ जमा रहता है, श्वास की दिक्कत है, सांस काफ़ी फूलती है, थोड़ा सा ही काम करते ही सांस काफ़ी फूलती है, तो इन सब समस्याओं में भी आपको drakshasava का काफ़ी बढ़िया लाभ देखने को मिलता है। दोस्तों, अगर बात करें कि इसे यूज़ कैसे करना है तो आप इसे 3 से 6 चम्मच यानी 15 से 30 एम एल बराबर मात्रा में पानी मिलाकर खाना खाने के बाद दिन में 2 बार तक ले सकते हैं। यानी जितना ही आप इस drakshasava को लोगे, यानी मान लीजिए आप इसको 30 एम एल ले रहे हो तो उतना ही आपको यानी 30 एम एल ही आपको इसमें पानी मिलाकर लेना है। आप इसे खाना खाने के 20 से 30 मिनट बाद ले सकते हैं। दोस्तों, इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, बच्चे भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों को देने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चों की उम्र कितनी है, तो इसलिए बच्चों को देने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें। और अगर बात करें प्रेग्नेंट महिलाओं की तो उनको ये नहीं लेना है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन नहीं ली जाती, या फिर अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर की भी सलाह ले सकते हैं। और इसके साथ साथ जो डायबिटिक वाले पेशेंट हैं उनको भी इसका इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी है, क्योंकि इसमें कुछ मात्रा में शुगर भी ऐड होती है। अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन drakshasava को लेने के दौरान आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे आपको ज़्यादा मिर्च मसाले वाला खाना नहीं खाना है, बासी भोजन नहीं करना है, अल्कोहल नहीं लेना है। इन सब बातों को आपको फॉलो करना है। हेल्दी डाइट लीजिए, सुबह एक्सरसाइज करिए, तभी आप इस drakshasava का और भी भरपूर फायदा ले पाएंगे। दोस्तों, इसको ऑनलाइन खरीदने की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर अवेलेबल है, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।